घलो सुदेंस आज आपां करांगे जुमेटिकल इंटरप्रेटेशिन अफ इंडे compartment इंडे इंटेग्रल मतलब की जुमेटिधि अकोरडिंग इंडेफिने इंटेग्रल दा मीनिंग की बंद है थे Les कि indefinite integral नो geometry की कहन दी है यह आपा समझांगे अच यह मैं first number पाया है एक function suppose कर ले मैं f of x is equal to minus 2x ठीक है यह दी integration करने लगे आपा function दी देखो minus 2x dx यह दी integration किया जेगी यह वाली by 2 आएगा एक 2a वाला कट्ट्या जाएगा तरह जेगा minus x square plus c where c is a constant of integration यह पता ही है सारे बच्चे है नो कि आपा लगाने हुने है constant of integration हुन यह देखिया आपा कि यह है जड़ा आया है इन्हों आपा y राक लिया ठीक है यह वाला जड़ा y कि दे बराबर आगा minus x square plus c दे इन्हों मैं थे फिर लिख लिया यह की रिपर्जेंट कर रहे है यह रिपर्जेंट कर रहे है family of downward parabolas having axis of symmetry along y axis अपा इत्वे हुन खोली खोली समझाएंगे कि एक की जीज होगी हाना इत्वे अपा देखिए ए वाला से अपने गोले y is equal to minus x square plus c ता मैं सीधी जगा ते की पुट करता जीरो क्योंकि c दिया values कुछ भी हो सकती है ता जदो c 0 पुट करांगे ता यह आजेगा y is equal to minus x square ता इन्हों बच्चे बड़े अराम नल पहचान सकते है यह अपा प्लस वंच पड़ेव है this is standard downward parabola standard मतब जड़ा 00 तो यू टर्न मार गया ता यह बन गया y is equal to minus x square फिर जदों अपा c d value 1 पर ही यह थे तक की हो गया y is equal to minus x square प्लस 1 ता होने नू क्यों करते है अपा 1 है जड़ा इदर चला जानादा है minus 1 हो जानादा है ता ओदे नाल की यह अपना vertex है जड़ा जिनना ने conic section समझावे बच्चा ने उननों पता लाग जेका बड़ी सानिनाल कि उन्हादा vertex है जड़ा हुन है ता यह भी parabola पर vertex है जड़ा हो क्यों गया shift हो गया किते हो गया 0,1 ता यह भी parabola है downward बट यह दा vertex है 0,1 ता आद देख सकते हैं तोसी यह वाला parabola बन गया यह वाला यह दा vertex की है 0,1 उसे तरह जड़ों आपा cd value 2 उट कीती इदे विच ता यह बन गया y is equal to minus x square plus 2 फिर 2 एदर चला जाएगा ता y minus 2 is equal to minus x square ठेक है फिर आपा जेदा vertex find out करिये ता vertex किना हो जेगा 0,2 ता o आगया आद देखो vertex मतलब जित्तों parabola सड़ा u-turn मार रहे हैं ता हुन 0,2 इते आगया तब parabola सड़ा है ता downward बट कित्तों u-turn हो रही है 0,2 तो ठीक है जी ऐस तो बाद होना पर c दिया कुछ negative values पर कि देख दिया जो दो c-1 पर रहा यह देच ता यह इस तरह बन गया उन 1 उदर जाके प्लस दा 1 हो गया ता यह भी की है downward वहरा भुला बट यह दा vertex कि हो जागा 0,-1 आद देखो यह आगया 0,-1 ते vertex बना के असी कि करना है यह दो downward दिखा देना है ओके जे अपन c-d value minus 2 पुट करिये ता यह तरह बन जागी करव minus 2 यह दर जाके प्लस 2 हो जेगा यह भी पहरा भुला है downward बट यह दा vertex कि हो जेगा 0,-2 आद देखो यह आगया 0,-2 ता यह बन गया downward पहरा भुला तहुन आपन की देख पा रहे हैं कि जो साड़ी integration आई सी यह वाली integration लिखे दे होने आना जदो आप आप आई लिखे आ ता यह की represent कर रही है diagram चे देखे ता देखो because cd values आपनों पता है कि बहुत सारी होने हैं ता आपनी की है curves बन नहीं है different different curves है different curves in the sense कि है parabolas but कि यह हो आप दी position change कर रहे है parabola पहला उपर नो जा रहे है फिर नीचे नो जा रहे है but यह curves की है एक दूजे दे parallel ही होन गिया एद्दा बिल्कुल सेम जिमें आप आप आँ थे you कट के एद्दा उपर लेजेए फिर उसे you नो कट के धले लेजे ठीक है ताहुन एक चीज आप नो बता लागी कि indefinite integral है जिड़ा वो एक तरह family of curves दिखान दा है ठीक है होन आप पढ़ दे हैं थे end थे so from here we can say that indefinite integral represents a family of curves जिड़ा की मैं होने तुन दस है एक family बन जान दिये family क्यों बन दिये क्योंकि c दियां वकरियां वकरियां values वासे curve है जड़ी एदना ही खिसकती रहन दिया ठीक है for different values of c we are getting curves parallel to each other हाना आमें जिवें क्या से कि parabola ऐसे तरह ही उपर नो किसकता रहेगा नीचे नो किसकता रहेगा बट होएगा कि parallel मतोदा shape है जड़ी ऐस तरह जी मैं परकिये तरह ऐस तरह उपर उपर जान दी रहेगी ऐसे तरह नीचे नीचे आन दी रहेगी ओके हुन आपा second गल समझ दे देविच ता second आपा की करन लगया diagram ता अपनी होगी ये देखो family of curves ता आपा बनानी बनानी है दूजी गल समझ दे नवास दे हुन आपा एते बढ़ दे हुन आपानों क्या है कि now draw a line parallel to y-axis y-axis दे parallel एक line draw करो या देखो की लिख्या हो है इन्हों आपा समझ दे नाची तरह a line orthogonal to the axis representing the variable of integration के नदा एक line किच्चो orthogonal दा मतलब perpendicular किच्चो हुन आपानों पुच्चना पएगा कि कीदे perpendicular किच्च यह तैदा जवाब अगगे है to the axis representing the variable of integration एक line perpendicular किच्चो कीदे perpendicular जिड़ा उकेंदा तोड़ा integration दा variable integration दा variable आपना x है यह हुन दा integration दा variable ठीक है हुन आपानों पढ़िए ता मतलब यह बंदा है कि एक line perpendicular किच्चो किदे उपर x-axis दे उपर क्योंकि उन्हें किए perpendicular किदे ते खिच्चनी है जड़ा तोड़ा integration दा variable है तो integration दा variable अपना किनने है x है जड़ा कि में तो अदास्ता है थे ता हुन आपा line किच्चन लग गया है यहनु आप एस्ट्रा भी बोल से दे कि x-axis दे perpendicular के चलो या उन्हों को बच्चा बोल से दे कि y-axis दे parallel के चलो हुन y-axis दे जेड़ी है parallel होंदी है lines उन्हादी है equations आपनों पता है कला x variable ही होंदा है इते अपा फिलाल की किता है x is equal to a एक line आपढ़ ड्रो कर लेंगे जिते a की है positive क्योंकि यह depend करेगा ना कि जे a positive है ता अपनी line की होएगी हम आपनी line की होएगी आपनी line की होएगी इधर नू जाएगी जे अपना a positive है एधर ड्रो हैगी जे a negative होंदा ता line एधर ड्रो होंदी y axis दी left side थे ठेक है ता ही लिखना जुरूरी है कि अपा किदर नो line ड्रो कर लेंगे होना पाओ ही कर्व लिखली जड़ी शुरूच अपने कुले से कि y is equal to minus x square plus c ठेक है dy by dx एधर simple derivative कर देया ता आगया minus 2x c देयरिवेटिव 0 है क्योंकि constant है अपने देख रहे हैं dy by dx at x is equal to a ठेक है क्योंकि अपा slope of tangent जदो कर नहीं हुंदी है ता कोई point पर ना भेंदा होदे फोटेचे ता अपा x is equal to a पर रहे है ओके ना गया minus 2a ठेक है the slope of tangent की आगी minus 2a हुंतनू एधर दसदा कि एहे करंदे पिछे की purpose है ठेक है आदेखो एदा जड़ी अपा line डो किती से x is equal to a उन्हे line ने की किता सेगा जड़ी पैराबोलास ही 5 पैराबोलास है उन्हानू हुं कट के जारी के देखो मैं लिखे हुए a, b, c, d, e a line x is equal to a इन्हाँ पैराबोलास नो कट के जारी है capital a, b, c, d, e points थे ठेक है फिर उन्हा points थे मैं की किता उन्हां ते tangent row किते capital a थे भी capital b, capital c, capital d, capital e ठेक है हुँझ अपा इन्हादी घल करिए यह जड़े भी points ही पामे capital a है तब capital a जड़ा हैगा उदा fc सा था small a ही होएगा क्योंकि यह नूं काट कौन रही है line x is equal to a ज़े अपा गल करिए capital b थी तब capital b तक पहुंचन नहीं की होना पहेगा पहनों पहला fc सा small a ही cover करना पहेगा capital c तक पहुंचन नहीं तब यह अपसी सा c ही cover करना पहेगा तब x is equal to a की दासरी है कि parabola दे उपर जड़े भी points अपनों मिले है उन्हां सारे हैं दा fc सा किनना है small a ओके हुन अपा उन्हा ते जरो tangents रो किते हैं तो tangents देख सकते हैं तुसी की आ रहे है सारे parallel उन्हादी slope की नहीं आएगी आ देखो यह ही अपा find out किता है कि उन्हाद सारे tangents जड़े हैं उन्हादी slope की है minus two a slope ब्राबर है ना इससे करके इदा parallel है हो आ देखो ताहुं ऐसे गालनों आपा words दे विछ कि में explain करना है कि अपने की मिले है इदा देखो the indefinite integral of a function represents geometrically a family of curves जड़ा कि आप उपर कार चुके है having आदे को होन जड़ी seconds आपा गाल किती है और नाल अटैच होजेगी having parallel आप parallel दा symbol है having parallel tangents at their point of intersection with the lines orthogonal to the axis representing the variable of integration तो हुँनों ने कुल मिलाके इदा conclusion एबन गया यह जड़ा लिख्या वैथ है तुछी यह तो note कर सकते हूँ ठीक है फिर तो नों अच्छे तरह पतला कि जो किये मैं दसन लगया मैं से किया है कि एदे जोने यही किया कि family of curves बनन गया indefinite integral दा मतलब है family of curves बनन गया उनना curves दे उपर जदो एक कसी perpendicular line draw करांगे उस indefinite integral दी axis दे उपर जबें कि आप उपर समझे है सारा तो हो जड़ा है कि points मिलन गे उनना points दे उपर सारे tangents की होंगे उनना दिया slopes की होंगे बराबर होंगे मतलब tangents की होंगे आपस parallel होंगे ठीक है ता आप दो ने गलना समझे है कि family of curves होंदी एक ते indefinite integral एक क्यों होंदा है कि जदो आप एक line perpendicular खिच दे आ indefinite integral दी axis दे उपर मतलब x axis ही अपनी ठीक है ता ओदे उपर जदो परपेंडे खिच दे है ता जड़े भी points मिल दे है curves दे उपर उनना ते बनन वाले tangents आपस दे विच parallel होंदे है यही सिए दा meaning तेक है इन्हों एक वरे तुसी revise करोंगे चंगी तरह पड़ोंगे ता तो उन्हों सारी गल clear हो जगी कि की एस lecture जड़े विच दस्या गया जो भी plus two दे बच्चे है उनना ने जो भी quizzes करने है तो mathhunt.online ते जाके free quizzes कर सकते हैं हर एक chapter दे ठेक है मैं description box भी लिखता है website दा address है जड़ा practice ले तुसी किसे भी topic नो quiz कर सकते हैं thank you so much for watching